दोस्तों अगर कुत्तों की नशल में सबसे खतरनाक वद दमदार नशल की बात की जाए तो पिटबूल डाग को पहला अस्थान प्राप्त है जिसे अलग-अलग अस्थानों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है उदारन के तौर पर जैसे रूस में लोग इसे अमेरकी पिटबूल टेरियर की नाम से जानते हैं और इसे भारत में पिटबूल नाम से जाना जाता है वास्तों में यह एक लड़ाक हुए गुसाहल कुत्ता है जिसके जबडे से सभी परजात के अन्य कुत्तों का बज़पाना मुस्किल है जी हाँ दोस्तों आज का हमारा लेक इसी कुत्ते से जुड़ा है आज हम आपको पिटबूल से जुड़े सभी रोचक वा दिल्चस्व तत बताने जा रहे हैं जो आपने आज से पहले सायथ कहें नहीं पड़े हैं तो चलिए देर न करते हुए सुरू करते हैं मेरे दोस्त पिटबूल कुत्ते की नशल सरोपर्थम इंगलेंड में पैदा हुए थे और बाद में इस नशल को अमेरिका में लेज जाया गया था और अमेरिका से ये नशल पूरे बिश्में परसीद हो गई थी सुरूवाती दोर में इन कुत्तों को दूसरी नशल के कुत्तों और ताकतवत जानवरों से लड़ने के लिए पाला गया था और कुत्तों की लड़ाई में भी इस कुत्ते का इस्तमाल किया गया था बीसवी सदी के सुरवात में ही अमेरिका में पिटबुल बहुत लोग प्री हो गए थे जो अक्सर सेना की भारती के पोस्टर और अन्य बिग्यापनों पर बहुत दिखाई देते पिटबुल की सारीरिक और मांसिक दिशस्ताय होते हैं जो उन्हें जिम्यदार और सकरी देखबाल करने वाले मालिकों के लिए उत किष्ट भागिदार बनाती हैं आपकी जनकारे के लिए बता दें कि इनकी सारीरिक बनावट इन्हें आम कुत्तों से अधिक ताकतोर बनाती है यही कारण है कि कई देशों में इस कुत्ते को पालतो कुत्ता बनाना गैर कानू में है कि आप जानते हैं, ये कुट्टे अपने मालिक को खष करने के लिए बहुत उत्सुत रहते हैं यही कारण है कि ये कुट्टे अपने मालिक के हाव भाव को आच्छी तरह समझते हैं पिटबूल डॉग पृतक मौसम में भी जीवन जीने की कला में माहिर होती है ये आस्थान, मौसम के अनुस्वार स्वैमपोर ढाल लेती है पिटबूल अपने पूरे जीवन में बहुत चंचल रहते हैं और उनसे हसने, खेलने, कुदने की एक बड़ी भावना होती है